हे गाइस व्हाट्सअप, क्या हालचाल। आशा करता हूँ सब लोग खुश होंगे, अच्छे होंगे, सबकी तैयारी अच्छे से चल रही होगी। एक यादव जी हैं, ज्योति यादव, वो उन्होंने उनके लिए उनसे मैं माफ़ी मांगूँगा कि लगभग बहुत सारे कमेंट किए हैं आरपीएफ को लेकर, और अगर वो मेरी वीडियो की लिस्ट में जाएंगी तो मैंने आरपीएफ के लिए लगभग एक साल पहले ही चीज़ें बताई थी कि जिसमें जो भी वैकेंसी आने वाली है उसमें 50% जो सीटें हैं वो महिलाओं के लिए रिज़र्व होगी। ये एक ऑथेंटिक न्यूज़ थी। उसके बाद सेकंड कोई भी ऑथेंटिक न्यूज़ नहीं है। ऑथेंटिक न्यूज़ का मतलब है कि कोई नोटिफिकेशन ऐसा आया नहीं है कि कितनी पोस्टें आएंगी, केवल न्यूज़ कटिंग है। और मैं न्यूज़ कटिंग वाला बंदा नहीं हूँ कि न्यूज़ आई और मैंने आपको चेप दिया व्यूज़ के लिए। रियलिटी बताता हूँ, सच बताता हूँ। लेकिन ज्योति यादव दी, ज्योति यादव, इनको थोड़ा सा मतलब थोड़ा मैंने सोचा कि नहीं यार, इतना बार अगर कोई बंदा पूछ रहा तो अच्छे से उसको एक बार समझाऊँ। देखो ज्योति, आरपीएफ में लगभग 9000 10000 वैकेंसी का कंफर्मेशन है, ठीक है। वो चाहे न्यूज़ कटिंग से हो, चाहे ऑफिशियल से हो, चाहे डिपार्टमेंटल से हो, किसी से भी हो, 9 से 10 हज़ार पोस्टें समझ में आ रही हैं कि आएंगी इस साल के अंत में, नहीं तो नेक्स्ट ईयर। कोई भी एक डेट फिक्स नहीं है। और इसमें यह भी कंफर्म है कि 50% सीटें जो हैं वो महिलाओं के लिए रिज़र्व रहेंगी। अभी मैंने, मैं आपको बताऊं कि बच्चा क्यों इतना परेशान रहता है। वो अगर यूट्यूब या गूगल पे लिखता है, बेसिकली यूट्यूब पे ही लिखता है, तो यूट्यूब पे भरमार है, आरपीएफ की भर्ती आ गई, आरपीएफ का ये हो गया, फॉर्म अप्लाई करें, और वहीं से वो परेशान हो जाता है। इस दुनिया में कोई भी अपने लिए ही, मतलब दूसरे के लिए काम करना ही नहीं चाहता, सब अपना अपना देखना चाहते हैं, पैसा कमाओ, व्यूज़ कमाओ, पैसा कमाओ। वो लोग अपने एप्लीकेशन का प्रचार करना शुरू करते हैं। और पूरी वीडियोस में क्या होता है, पूरी वीडियोस में होता है कि एज कितनी है, रिक्रूटमेंट प्रोसेस कैसा है, एग्ज़ाम कितने स्टेज में होगा, फिजिकल क्या है, फिजिकल क्राइटेरिया क्या है, फिजिकल टेस्ट कैसे होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे, फ़ोटोज़ कितनी लगेंगी। अरे मेरे भाई, ये सारी चीज़ें लास्ट, पहले फॉर्म तो भरा जाए, पहले आप ये तो बताओ कि फॉर्म कब भरा जाएगा। तो इसलिए ऐसे मतलब ढेरों वीडियोस यूट्यूब पे हैं और मैं कभी देखता नहीं हूँ, लेकिन मुझे किसी दोस्त ने बताया कि ऐसा ऐसा है, और फिर मैं ज्योति यादव का कमेंट भी बार बार देख रहा था, तो मेरे मेरे मन में आया नहीं यार ये परेशान है, इनको बताना चाहिए। देखो ज्योति, पढ़ते रहो, पढ़ते रहो, तैयारी करते रहो। एक नोटिफिकेशन आया था जब मैंने वीडियोस बना दिया था कि जिसमें 50% सीटें 9000 पोस्टों के बारे में कहा गया था ट्विटर पे, और 50% सीटें रिज़र्व करने के लिए कहा गया था महिलाओं के लिए। बाकी अभी मैं आपको बोल रहा हूँ दिल से, कोई झूठ नहीं बोल रहा, कहीं कोई न्यूज़ कटिंग नहीं दे रहा हूँ। इस साल के अंत में दिसंबर में आपको आरपीएफ से रिलेटेड कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन, कोई ना कोई नोटिफिकेशन मिलेगा। अगर नहीं मिलता है तो नेक्स्ट ईयर 2022 में आपका सिलेक्शन पक्का है आरपीएफ में। आपका सारा प्रोसेस आरपीएफ का 2022 में होगा, मैं गारंटी देता हूँ, ठीक है। और <clears throat> चलो, ज्योति यादव का कमेंट हो गया। अभी एक एक पर्सन थे यार, उनका कमेंट था डेली टॉप फिफ्टीन। मैं हूबहू उनका कमेंट पढ़ देता हूँ, मैं यहाँ स्क्रीन पे नहीं लगा सकता, ठीक है, मतलब स्क्रीन पे लगा सकता हूँ लेकिन उतना टेक्निकलिटी कौन करेगा, है ना, हम कोई बिज़नेस तो करते नहीं हैं, है ना। तो इसमें इन्होंने कमेंट में लिखा था कि सभी लोग माँ बाप का आशीर्वाद के बारे में बात करता है, अगर मैं माँ बाप बड़ा भाई को ज़्यादा प्यार करें, मुझे नेगलेक्ट करें, क्यों? क्योंकि बुरा वक्त में साथ दिया था, पर आज बड़ा भाई ज़्यादा पैसे कमाता है <clears throat> तो मुझे इग्नोर करने लगे हैं माँ बाप, ऐसे में कैसे मन को शांत रखें और पढ़ाई करें, क्वेश्चन मार्क। अब शायद इनके घर की प्रॉब्लम है कि दो भाई हैं ये, एक भाई शायद अच्छे पोस्ट पे चले गए, अच्छा पैसा कमा रहे हैं, वो बड़े भाई हैं और ये छोटे भाई हैं। अब वो पैसा कमा के दे रहे हैं तो माँ बाप उनको ज़्यादा केयर देते हैं और छोटे भाई के ऊपर ध्यान नहीं देते हैं। तो इनको थोड़ा सा लगता है कि अब मैं किसको देखूं, किस किससे मोटिवेट हूँ। <coughs> हर हर ट्रेन अपना रास्ता बदल लेती है। अगर किसी ट्रैक पे कोई प्रॉब्लम है तो वो उस डेस्टिनेशन पे ना जाके उसके करीब वाले डेस्टिनेशन पे जाती है, लेकिन ट्रैक बदल के। उसी तरीके आपके भी साथ हो रहा है। देखो ये सत्य है कि कमाऊ पूत की पूजा होती है। आप भी कमाने लगोगे अपने भाई से ज़्यादा तो आपकी भी पूजा होगी, ये परम सत्य है। माँ बाप के लिए बच्चे भी एक कमाऊ पूत के साधन हैं। अगर कमाएंगे तो ही उनका उपकार होगा, उनका सादर सम्मान होगा। आप नहीं कमाएंगे तो आपका निराधार होगा। यही आपको समझना है। वो क्या करते हैं आपके साथ आपको नहीं देखना, आपको अपना काम करना है। आपने अगर गीता पढ़ी है, आप स्पिरिचुअल हैं, तो आपको ये समझना चाहिए कि आपके माँ बाप चाहे कितने कितने भी गलत गलत हों, लेकिन सबसे पहले भगवान वही हैं, चाहे वो कुछ भी करें। आपको उनका आशीर्वाद लेना है। अगर नहीं दे रहे आशीर्वाद तो मन में भाव रखना है कि मुझे इनका कर्जा चुकाना है। कर्जा समझते हैं, आपको इस जीवन में लाने के लिए उन्होंने क्या क्या नहीं किया। उस कर्जे को, वो कर्जा कब उतरेगा? जब आप एक अच्छी नौकरी लेंगे, अच्छा सैलरी पैकेज उठाएंगे, हर महीने आप, आपकी एक अच्छी सैलरी होगी और वो सैलरी आप अपने माँ बाप को देंगे। ये भी हो सकता है कि आप पहली सैलरी अपने माँ बाप को दें, उसके बाद उनको कुछ पैसे दें, या कुछ भी हो सकता है। ये आपके ऊपर है कि आप किस तरीके से उनकी केयर करते हैं। लेकिन अगर आपके माँ बाप आपको इग्नोर करते हैं तो इसमें टेंशन लेने वाली बात नहीं है। ये सत्य है, सबके साथ होता है, मेरे साथ भी होगा, औरों के साथ भी होगा कि भाई अगर बड़ा भाई कमा रहा है तो उसी की पूजा होगी, आपकी नहीं होगी, समझे। अगर आपके माँ बाप आपको इग्नोर करते हैं तो इससे आपकी सेहत पे कोई असर पड़ने वाला नहीं है। हाँ, आपको जो डेली नीड की ज़रूरत है, कोई किताब लेनी है या पैसे चाहिए, आप बाहर रह के पढ़ रहे हैं, महीने का चार पाँच हज़ार का खर्चा है, वो मांगते हुए आपको वो लगता है कि आपके माँ बाप नहीं दे रहे हैं, आपका भाई नहीं साथ दे रहा है, तो इसके लिए आपको ही लड़ना है, क्योंकि ये एक लड़ाई है। इस लड़ाई में तीसरा आदमी आके आपकी सहायता नहीं करेगा। आप और आपका परिवार, आपको अपने परिवार से लड़ना है। वो फिजिकली वाला फाइट नहीं, दुशुम दुशुम मनो मन से लड़ना है, अपने मन और आत्मा से लड़ना है, रास्ते हर जगह मिल जाते हैं, समझे। तो ये दो कमेंट थे और इन्होंने कहा, मैंने कहा भी था कि आपको मैं सवेरे वीडियो बनाऊंगा इनका। और एक मैसेज आया था बाद में कि हम एक तो बेरोज़गार, ऊपर से तीस एज, रेलवे ही <laughs> आखिरी उम्मीद है, बहुत परेशान है, माँ बाप भी प्यार, माँ बाप भी माँ बाप भी पराया कर दिए। जी वेट करता हूँ कल के वीडियो का। देखो अभी ये सब चीज़ें भूल जाओ, आपको पता है कि आपकी अंतिम डेस्टिनेशन यही आखिरी है, तो अगर इन सब चीज़ों पे ध्यान दोगे तो कुछ हो नहीं पाएगा, बल्कि मूड और ख़राब होगा। आपकी जो मेमोरी है टू जी बी से पाँच सौ बारह एम बी हो जाएगी इन सब चीज़ों पे अगर आप फोकस रखोगे, क्योंकि हम कितनी चीज़ें याद रख सकते हैं, आपको याद ही नहीं रखना। ये चीज़ अपने मन से निकालो कि वो आपके माँ बाप आपको नेगलेक्ट करते हैं, इसको भूल जाओ। अपना धर्म, अपना कर्म, इसको याद रखो, ठीक है। आपका धर्म है आपके माँ बाप की पूजा करना, आपका कर्म है आपको पढ़ना, समझे। तो आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं, फिर किसी कमेंट को उठाएंगे। पुष्कर कुमार बोलते हैं कि भाई पढ़ाई के चक्कर में प्यार छोड़ दिया, पर एग्ज़ाम तो ले लो। देखो रेलवे एग्ज़ाम नहीं ले रहा है तो मैं उसमें क्या कर सकता हूँ, लेकिन रेलवे एग्ज़ाम लेगा, परंतु उसके लिए जो बखेड़ा खड़ा हुआ है, जो आप यूट्यूब पे देखेंगे, लोगों की कमाई का साधन हो गया, रोज़ नई डेट निकाल देते हैं, रोज़ एडमिट कार्ड निकाल देते हैं, वो सब काम मैं नहीं करता। ऑथेंटिक चीज़ है, जब नोटिफिकेशन आएगा उससे पहले मैं आपके सामने प्रस्तुत हो जाऊंगा। एग्ज़ाम होगा इसी वर्ष के अंतिम समय में शुरुआत होगी, समझे। <clears throat> चलो फिर ज्योति यादव गुड मॉर्निंग, और, और, और कौन थे टॉप फिफ्टीन करके थे, डेली टॉप फिफ्टीन, आपको भी गुड मॉर्निंग। और मेरी बातों से शायद आप एग्री होंगे तो आप कमेंट में जवाब ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। जय हिंद।